दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज़ को देखेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। बड़ी खबर में देखिए, तमिलनाडु में बिहार के मजदूरों पर हो रहे हमले को लेकर एक्शन में सीएम नीतीश कुमार, मुख्य सचिव और डीजीपी को दिए निर्देश। जी हाँ देखिए, उत्तर बिहारी मजदूरों को तमिलनाडु में निशाना बनाए जाने का मामला बिहार विधानसभा में गूंजा है। बजट सत्र के चौथे दिन भाजपा ने इसे मुद्दा बनाकर सदन में हंगामा किया। वहीं इस मामले पर अब बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की भी प्रतिक्रिया आई है। सीएम ने गुरुवार को ट्वीट के ज़रिए जानकारी दी है कि बिहार के मुख्य सचिव व डीजीपी को तमिलनाडु सरकार के अधिकारियों से बात करने का निर्देश दिया गया है। सीएम नीतीश ने ट्वीट करके बताया कि समाचार पत्रों के माध्यम से तमिलनाडु में काम कर रहे बिहार के मजदूरों पर हो रहे हमले की जानकारी मिली है। सीएम ने लिखा कि बिहार के मुख्य सचिव एवं पुलिस महानिदेशक को निर्देश दिया गया है कि वो तमिलनाडु सरकार के अधिकारियों से बात करें और वहाँ रहने वाले बिहार के मजदूरों की सुरक्षा को सुनिश्चित करवाएँ। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में हुए बारह नरसंहार कांड में इकतीस साल बाद आया कोर्ट का फैसला, किरानी यादव को उम्र कैद, 35 लोगों की हुई थी हत्या। जी हाँ देखिए, बिहार के गया ज़िले के बारह नरसंहार कांड के मुख्य अभियुक्त किरानी यादव को कोर्ट ने उम्र कैद की सजा सुनाई है। सजा के साथ ही अभियुक्त पर एक लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है। गुरुवार को जिला एवं सत्र न्यायाधीश मनोज कुमार तिवारी की अदालत में इस मामले की ऑनलाइन सुनवाई है। बता दें कि तेरह और 12 फरवरी उन्नीस सौ बिरानवे को टिकारी थाना के 12 गांव 35 लोगों की हत्या कर दी गई थी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 12 फरवरी उन्नीस सौ बिरानवे की रात को टिकारी प्रखंड के 12 गांव में भूमिहार जाति के 35 लोगों के हाथ पैर बांधकर उनके गले को रेत दिया गया था। दिल दहला देने वाले इस कांड में पहले फ़ेज़ में टाडा कोर्ट से जून 2001 में तेरह अभियुक्त को सजा हुई थी। इनमें से चार को फांसी की सजा सुनाई गई थी। हालाँकि बाद में राष्ट्रपति ने चारों की सजा उम्र कैद में बदल दी थी। फिर 2009 में व्यास कहार, नरेश पासवान और युगल मोची को फांसी की सजा हुई, जबकि साक्ष्य के अभाव में तीन आरोपियों को बरी कर दिया गया। इस नरसंहार के बाद कई घरों के लोग तो गाँव छोड़कर दूसरी जगह बस गए हैं। बड़ी खबर में देखिए, तीन राज्यों के चुनाव नतीजे में त्रिपुरा, नागालैंड में भाजपा को फिर बहुमत, वहीं मेघालय में एनपीपी आ गया। देखिए, पूर्वोत्तर के तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव में त्रिपुरा और नागालैंड के रिज़ल्ट आ चुके हैं। दोनों राज्यों में भाजपा को फिर से बहुमत मिला है। वहीं नागालैंड में भाजपा गठबंधन को सैंतीस और त्रिपुरा में तैंतीस सीटें मिली है। मेघालय में मुख्यमंत्री कोनराड संगमा की एनपीपी सबसे बड़ी पार्टी बन गई है। एनपीपी के खाते में अभी 26 सीटें आई है। वोटिंग के बाद एग्जिट पोल्स में त्रिपुरा, नागालैंड में भाजपा गठबंधन को बहुमत का अनुमान था। साथ ही इसी बीच असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने ट्वीट करके कहा कि मेघालय के मुख्यमंत्री कोनराड संगमा ने गृह मंत्री अमित शाह को फोन करके सरकार बनाने के लिए मदद मांगी है।
बड़ी खबर में देखिए, नागालैंड में नीतीश और तेजस्वी दोनों पर भारी बड़े चिराग पासवान, जेडीयू के आसमानी दावे फेल। जी हाँ देखिए, बिहार की राजनीति में एक दूसरे से निपटने में लगे पार्टियों के बीच एक दिलचस्प जंग देश के पूर्वोत्तर राज्य नागालैंड में हो रही थी। नागालैंड के विधानसभा चुनाव में भाजपा तो मैदान में थी ही, बिहार के क्षेत्रीय पार्टी जेडीयू, राजद और लोजपा भी दमखम के साथ डटी थी। गुरुवार को नागालैंड का रिजल्ट आया। इसमें चिराग पासवान की पार्टी लोजपा बिहार में महागठबंधन चला रहे नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव दोनों पर भारी पड़ी है। आपको बता दें कि नागालैंड विधानसभा चुनाव में चिराग पासवान की पार्टी लोजपा ने दो सीटें जीत ली है। लोजपा रामविलास ने नागालैंड की पुगोबुतो और टोबो सीट से जीत हासिल की है। खास बात यह भी रही कि चिराग पासवान की पार्टी के उम्मीदवार नौ विधानसभा क्षेत्रों में दूसरे स्थान पर रहे और काफी कम वोटों से भी हारे हैं। बिहार के लोगों की समस्या नहीं सुननी चाहती है सरकार, विजय सिन्हा बोले, सदन में लोकतंत्र की मर्यादा हो रही है धूमिल। जी हाँ देखिए, बिहार विधानसभा बजट सत्र का कल चौथा दिन था। कल के दिन की शुरुआत के साथ ही बीजेपी काफी हमलावर रही, विरोध प्रदर्शन किया जा रहा था। भाजपा के नेता की तरफ से विधानसभा के वेल में पहुंचकर हंगामा भी किया गया। इतना ही नहीं, एक बार फिर से भाजपा की तरफ से विरोध जताते हुए रिपोर्टिंग टेबल पलट दिया गया और कुर्सियां फेंकी गई। इसके बाद भाजपा के विधायक सदन से वॉकआउट कर दिया गया, जिसके बाद सदन के बाहर आकर नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने नीतीश तेजस्वी सरकार पर जोरदार हमला बोला है। विजय कुमार सिन्हा ने कहा कि तमिलनाडु के अंदर जिस तरह बिहारी लोगों के साथ बर्बरतापूर्वक पिटाई की गई वह दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन इसके बावजूद बिहार का मुख्यमंत्री इस पर चुप्पी साधे हुए हैं। सबसे बड़ी बात यह कि संसदीय कार्य मंत्री और उप मुख्यमंत्री दोनों सदन के अंदर आए तक नहीं है। इसको लेकर जब हम लोगों ने सदन में जवाब मांगा तो कोई जवाब देने को तैयार नहीं है। इसके अलावा विजय सिन्हा ने कहा कि जब हम लोग इसका जवाब लेने के लिए आसन पर बैठे स्पीकर से आग्रह कर रहे थे, लेकिन वह सदन को ऑर्डर में लिए बिना जबरदस्ती सदन चलाने का नाटक कर रहे हैं, लोकतंत्र की मर्यादा को धूमिल कर रहे हैं। हम लोग आज बेरोजगारी के मसले को लेकर कार्य स्थगन में प्रस्ताव लाए थे, लेकिन सरकार में बैठे लोग सुनने को तैयार ही नहीं होते हैं। बड़ी खबर में देखिए, विधानसभा में उठा अश्लील और डबल मीनिंग भोजपुरी सॉन्ग का मामला, सरकार बोली होगी कड़ी कार्रवाई। जी देखिए, बिहार में इन दिनों भोजपुरी गाने को लेकर एक नया ट्रेंड शुरू हो गया है, जिसमें अधिकतर सिंगर डबल मीनिंग गाने जा रहे हैं, जिसके बाद अब यह मामला इन दिनों बिहार में चल रहे विधानमंडल सत्र के दौरान उठ गया है, जिसके बाद सरकार ने यह भरोसा दिलाया है कि इस पर रोक लगाने के लिए सरकार एक्शन ले रही है और दोषियों के ऊपर कार्रवाई की जाएगी। दरअसल बिहार विधानसभा बजट सत्र के तीसरे दिन सदन के मेंबर प्रतिमा कुमारी सहित अन्य ने भोजपुरी गानों में अश्लीलता व जाति सूचक शब्दों का प्रयोग किए जाने का मामला ध्यानाकर्षण के जरिए उठाया था, जिसके बाद इस ध्यानाकर्षण के जवाब में प्रभारी मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव ने सदन को आश्वस्त किया कि सरकार इस पर रोक लगाने के लिए गंभीर है। आवश्यक कार्रवाई के लिए पुलिस मुख्यालय की ओर से पत्र भी जारी किया जा चुका है। हालांकि मंत्री के जवाब से सवाल करने वाले मेंबर अधिक संतुष्ट नहीं हुए।
बड़ी खबर में देखिए, बिहार शिक्षक बहाली के छठे चरण में नियुक्ति का आखिरी मौका, काउंसलिंग की तारीख हुई जारी। जहाँ देखिए, बिहार शिक्षक बहाली के छठे चरण में नियुक्ति का अभ्यर्थियों को आखिरी मौका दिया गया है। शिक्षा विभाग ने छठे चरण के काउंसलिंग की आखिरी तारीख जारी की है। अंतिम पेज की काउंसलिंग 17 से 20 मार्च के होगी। इसमें शामिल होने वाले अभ्यर्थियों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। इसके बाद 25 से 28 मार्च तक चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दे दिए जाएंगे। यह चरण पूरा होने के बाद सातवें चरण की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में वायरल बुखार का भयंकर प्रकोप, मरीज को ठीक होने में लग रहे हैं दो हफ्ते। जहाँ देखिए, बिहार में इस बार वायरल बुखार का भयंकर प्रकोप देखने को मिल रहा है। पटना, मुजफ्फरपुर, सारण, भोजपुर, गया, नवादा, औरंगाबाद, गोपालगंज, सिवान, नवादा और नालंदा समेत कई जिलों के लोगों में इसका प्रकोप होने की शिकायतें मिल रही है। खासकर बच्चे इससे ज्यादा शिकार हो रहे हैं। मरीजों को तेज बुखार के साथ उल्टी और पेट दर्द की शिकायत है। इस बीमारी का फैलाव अधिक नहीं हो, इसके लिए स्वास्थ्य विभाग ने सभी जिलों के अस्पतालों को पूरी तरह से तैयार रखने को कहा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वायरल सर्दी, खांसी और बुखार इन दिनों कहर बरपा रहा है। अस्पतालों में इन वायरल बीमारियों से पीड़ित की संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है। सरकारी से लेकर निजी अस्पतालों की ओपीडी और मोहल्लों के क्लिनिकों में बड़ी संख्या में लोग लंबी खांसी और बुखार से पीड़ित होकर पहुंच रहे हैं। पीड़ितों का कहना है कि बुखार और खांसी 10 से 12 दिनों तक ठीक ही नहीं हो रही है। दवा खाने के बाद भी दोबारा बुखार हो जा रहा है। दूसरी ओर चिकित्सकों का कहना है कि वायरल पहले की तुलना में ज़्यादा घातक असर दिख रहा है। पहले जहां तीन चार दिनों में वायरल पीड़ित ठीक हो जाते थे, वहीं इस बार 10 से 12 दिन लग जा रहे हैं। शहर के अस्पतालों में पड़ताल करने पर जानकारी मिली कि वायरल पीड़ितों की संख्या में 35 से 40 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी हुई है। बड़ी खबर में देखिए, गंगा जल आपूर्ति योजना और गया जी डैम को मिलेगा राष्ट्रीय पुरस्कार, संजय झा ने बताया सीएम की दूरदृष्टि का परिणाम। जी देखिए, बिहार के महत्वाकांक्षी योजनाओं में शामिल गंगा जल आपूर्ति योजना और फाल्गु नदी पर बने गया जी डैम को शुक्रवार को राष्ट्रीय पुरस्कार सीबीआईपी अवार्ड 2022 प्रदान किया जाएगा। विभाग की इस उपलब्धि पर जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने कहा कि प्रतिष्ठित राष्ट्रीय पुरस्कार पाने वाली दोनों अति महत्वाकांक्षी योजना मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अनूठी परिकल्पना और दूरदृष्टि का परिणाम है। इन योजनाओं का नाम गंगा जल आपूर्ति योजना और गया जी डैम भी मुख्यमंत्री के निर्देश पर ही रखा गया है। बड़ी खबर में देखिए, साइकिल से बिहार विधानसभा पहुंचे मंत्री तेज प्रताप यादव, बोले पर्यावरण बचाना है तो साइकिल चलाना है। जी देखिए, बिहार के वन एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव अक्सर अलग अलग कारणों से सुर्खियों में बने रहते हैं। तेज प्रताप ने कल एक बार फिर से उस वक्त सबको हैरान कर दिया जब वो गाड़ी की जगह साइकिल से बिहार विधानसभा पहुंचे।
इस दौरान उन्होंने कहा कि साइकिल चलाना पर्यावरण के लिए अच्छा होता है, सभी को साइकिल चलाना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि भारतीय जनता पार्टी के विधायकों को भी साइकिल चलाना चाहिए और पर्यावरण को बचाना चाहिए। दरअसल कल बिहार विधानसभा के बजट सत्र का चौथा दिन था, जहां सदन की कार्रवाई में हिस्सा लेने के लिए पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव साइकिल से पहुंचे। इस दौरान उन्होंने कहा कि अगर पर्यावरण को बचाना तो साइकिल चलाना है। इस दौरान भारतीय जनता पार्टी के विधायकों को सलाह दी कि साइकिल चलाइए, लेकिन ज़्यादा बरबर मत कीजिए। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के विधायकों को भी साइकिल चलाना चाहिए और पर्यावरण को बचाना चाहिए। देखिए, होली से पहले बड़ा झटका, एलपीजी सिलेंडर के दाम पचास रुपये बढ़े, कॉमर्शियल सिलेंडर में भी साढ़े तीन सौ रुपये महंगे। जी हाँ देखिए, मार्च के पहले दिन ही देश के निवासियों को महंगाई का बड़ा झटका लगा है। अब उनके घर के बजट में इजाफा होना तय हो गया है। अब मार्च महीने की शुरुआत होने के साथ ही घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम पचास रुपये बढ़ गए हैं। अब राजधानी पटना में घरेलू एलपीजी सिलेंडर में पचास रुपये का इजाफा हो गया है। होली से पहले इससे बड़ा झटका माना जा रहा है। दरअसल मीडिया एजेंसी के मुताबिक 14.2 किलोग्राम वाले घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम में पचास रुपये बढ़ाए गए हैं। वहीं 19 किलोग्राम वाले कॉमर्शियल सिलेंडर के दाम में साढ़े तीन सौ दशमलव पचास रुपये का इजाफा किया गया है। आपको बताते चले कि इस नई कीमतों में बढ़ोतरी के साथ ही अब राजधानी पटना में अब घरेलू गैस की कीमत पटना में बारह सौ एक रुपये की हो गई है। में देखिए, जहरीली शराब से मौत पर नीतीश का यू टर्न, पीड़ित परिवार को मुआवजा देने के लिए सर्वदलीय बैठक बुलाएंगे, पहले कहा था जो पिएगा वो मरेगा। जी हाँ देखिए, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अब जहरीली शराब से होने वाली मौत के बाद मुआवजे को लेकर यू टर्न मार लिया है। जहरीली शराब से मारने वालों को मुआवजा देने से अब साफ इनकार करने वाले नीतीश कुमार ने कहा कि अब इस पर विचार करेंगे। नीतीश कुमार ने कहा कि इस मसले पर भी सर्वदलीय बैठक बुलाएंगे। बता दें कि जहरीली शराब से मौत के मसले पर नीतीश कुमार का बहुत चर्चित जवाब था, जो पिएगा वो मरेगा। में देखिए, मार्च 2025 से पहले शुरू हो जाएंगे पटना मेट्रो के पांच स्टेशन, आवागमन में होगी सहूलियत। जैसे देखिए, बिहार सरकार के बजट 2023-24 में पटना के विकास की रफ्तार अब और तेज होगी। बजट में शहर में कई प्रोजेक्ट के लिए राशि स्वीकृत की गई है। कई प्रोजेक्ट का विस्तार भी किया गया है। पटना में मेट्रो, वाटर ड्रेनेज सिस्टम, शिक्षा, स्वास्थ्य आदि के क्षेत्रों में अधिक सुविधाएं मिलेगी। सड़कों व फ्लाईओवर के निर्माण से आवागमन में सहूलियत होगी। अगले वित्तीय वर्ष में पहले से चली आ रही शुरू होने वाले नए प्रोजेक्ट पर लगभग दस हजार करोड़ से अधिक राशि खर्च होगी। इसमें विकास की रफ्तार भी को गति मिलेगी। वहीं देखिए, अधिकारियों के मुताबिक पटना मेट्रो के एलिवेटेड ट्रैक का निर्माण कार्य तेजी से चल रहा है। पहले चरण में मार्च 2025 तक Pataliputra bus terminal, zero mile, Bhootnath, Khemnichak और मलाही पकड़ी स्टेशन शुरू हो जाएंगे। इसकी लंबाई पाटलिपुत्र बस टर्मिनल से मलाही पकड़ी के बीच करीब छह किलोमीटर की होगी। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।